हलो दोस्तों आपको स्वागत करती हूँ ओके क्रेजिट में और आज एक बड़ फिर से आपके सामने एक बहुत अच्छी बिजनस आइडिया के साथ हाजिर हूँ और अगर आपको याद हो तो पीटे समय में सिंगल यूज प्लास्टिक पर रोक लगा दी थी यानिकि से नो प्लास्टिक तांकि हमारे पर्यावरन को हानी ना हो और साथ ही साथ इसके पीछे एक बहुत अच्छा जो कारण था बहुत अच्छी मंशा थी वह यह थी कि जो हमारी पारम पर एक वस्तों हैं उनको बढ़ावा मिले जैसे अगर आप प्लास्टिक यूज करते थे लेकिन शूरू करते थे उसके जूट के बैग लेना शुरू कर दिये हमने मांस की ऐसी चीजें बनाना शुरू कर दी जो आपके लिए भी अच्छी है और परयाव कि बीश्य हैंАर सबसे च्रिजा बात मिकों तो आज माज्जagen बात करेंगे कि बास मिञां की आप ऑड़ शुपी क तो इसकी उपर बात करेंगे और इसकी उपर बात करना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि सरकार द्वारा इन सब वस्तों के निर्मान के लिए इन सब चीजों को बढ़ावा देने के लिए कई सारी ऐसी पॉलिसी हैं जो शुरू की गई है ताकि आर्थिक सहाता मोहया करा सके और कि आप आगे किस तरह के वीडियो बिजनस को लेकर देखना जाएं तो आपको वो प्रोड़क्ट बनाना आता हो और आपको प्रोड़क्ट बनाने की बारी कि आप पता हो कि ये प्रोड़क्ट कैसे बनता है प्रोड़क्ट की वेबसाइट पर जाकर इसके बारे में सारी जानकारियां हासिल कर सकते हैं आपकी सविडियो के ये इस वीडियो के दिस्क्रιप्शिन बॉक्स में खाधी गरामद dab Jao की वेबसाइट का लिंक एड किया गया है आप दिस्क्रिप्शिन बोक्स से लिंक ले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप नाशनल बैंबू मिशन की वेबसाइट का लिंक देख सकते हैं इस वेबसाइट पर बहुत से ऐसे संस्थानों के बारे में बताया गया है जो बास की बोतल और बास के बने सामान बनाने की ट्रेनिंग देते हैं कितने रिवेश में शिरू होगा ये बिजनस? यदि आप बास की बोतल बनाने का बिजनस शिरू करते हैं वो भी छोटे पहमाने पर तो आपको अधिक खर्च नहीं करना होगा यानि कि छोटे स्थर पर बास की बोतल बनाने का बिजनस आप 2,00,00 रुपए लगा कर शिरू कर सकते हैं बता दें इस बिजनस को शिरू करने के लिए कोई खास स्किल और अधिक लागत की आविशकता नहीं है अगर आप इस बिजनस को बड़े स्थर पर शुरू करना चाहते हैं जैसे कि बास की बोतल बनाने के साथ साथ अन्य बास के प्रोड़क्ट्स तो आपकी लागत बढ़ जाएगी जैसे कि बास के कप प्लेट, अन्य बरतन, डिजाइन और शोपीस, घर में सजाने वाले आइटम्स, बास से बने फरनीचर, डंडा, टोकरी, बास से बने अभूशन, हैंडिक्राफ्ट चीज़ें और लैंप सेट आदी इस तर के बड़े बिजनस के लिए आपको 15 लाग से 20 लाग तक का निवेश करना पढ़ सकता है इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए आप खादी ग्रामीर उद्द्योग की वेबसाइट पर जाएं आप मध्यप्रदेश टेट बाम्बू मिशन की वेबसाइट पर भी आकर जानकारी ले सकते हैं इस वीडियो के सबी लिंक आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर पा सकते हैं जाने कहां कितने रुपए खर्च करने पड़ सकते हैं यदि आप इस बिजनस को शुरू करना चाहते हैं तो आपको इस बिजनस में कहां कितना खर्च करना है ये पता होना चाहिए खादी ग्रामीर उद्योग ने इस बारे में रिपोर्ट निकाली है कि किस प्रड़क्ट में कितना खर्च आएगा बांस के प्रड़क्ट बनाने का बिसनस शुरू करने के लिए आपके पास 1,70,000 रुपए का बजट होना चाहिए जो कि रौ मेटीरियल के लिए खर्च होगा 500 स्क्वेर फीट की जगा होनी चाहिए जिसमें 1,00,000 रुपए तक में शेट लगा दिये चाहेंगे 15,000 रुपए में एक्विपमेंट आ जाएंगे जिसमें चाकू बांस को काटने के लिए औजार, हथोड़ा, ड्रिल वगएरा शामिल है कुल मिलाकर आपके पास 2,00,000 तक का बजट होना चाहिए इस बिसनस को करने के लिए अधि खर्चे की लिस्ट का लिंक हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस बिसनस को शुरू करने और अन्या खर्चे के बारे में डीटेल में जानकारी पा सकते हैं तो देखा आपने कि सरकार की मदद के साथ आप कैसे घर बैठे ये बिसनस शुरू कर सकते हैं और कम लागत में जादा मुनाफ़ा एक समय के बाद कमा सकते हैं और तमाम चीजें तमाम लिंक्स हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हैं